हेलो फ्रेंड्स, बहुत ही स्वादिष्ट, सुंदर और डिजाइनर रेसिपीज़ वाले हमारे YouTube channel meals and gadgets में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम कुकर में बहुत ही फटाफट और बहुत ही खिले खिले mithe chawal बनाएंगे। बसंत पंचमी आ रही है और इस दिन लगभग सभी घरों में mithe chawal बनाए जाते हैं। mithe chawal बनाने में बिगनर्स को बहुत परेशानी होती है। किसी के चावल सही पकते नहीं हैं, किसी के चावल जुड़ जाते हैं, खिले खिले नहीं बनते हैं और mithe chawal बनाने में टाइम भी बहुत लगता है। तो आज हम आपको केवल पाँच मिनट में बहुत खिले खिले mithe chawal बनाकर दिखाएंगे। मेज़रमेंट या नाप के लिए हमने स्टील की एक कटोरी ली है। इसी स्टील की कटोरी से नाप कर हम सारे मेज़रमेंट करेंगे। हमने एक कटोरी लेवल से भरकर चावल लिए हैं, जिसे अच्छे से धोकर हमने आधे घंटे के लिए भिगो दिया है। चावल आधे घंटे से ज़्यादा ना भिगोएं, नहीं तो चावल टूटने लगेगा। हमने थ्री फोर्थ या पौना कटोरा चीनी ली है। कहने का अर्थ यह है कि एक कटोरी चावल में पौना कटोरी चीनी लगेगी। दो टीस्पून देसी घी लिया है। दो पिंच ऑरेंज फूड कलर लिया है। यदि आपको येलो चावल बनाने हैं तो येलो फूड कलर ले लें। यदि आप फूड कलर का प्रयोग नहीं करना चाहते हैं तो इसमें आधा टीस्पून हल्दी का प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा हमने चार पांच लौंग, दो इलायची और कुछ मेवे लिए हैं। ये ऑप्शनल हैं। यदि आप मेवा ना डालना चाहें तो ना डालें। मेवे डालने से पुलाव का स्वाद बहुत बढ़ जाता है। हमने काजू, बादाम, किशमिश और गोले के स्लाइस लिए हैं। स्टील की एक कटोरी भरकर हमने पानी लिया है। कहने का अर्थ यह है कि जितना चावल उतना पानी। mithe chawal बनाने की हमारी तैयारी पूरी हो चुकी है। चलिए अब किचन में चलते हैं। सबसे पहले हम गैस पर फुल फ्लेम पर एक कुकर रख देंगे और कुकर में हम दो टीस्पून देसी घी डाल देंगे और इसे पिघलने देंगे। जब देसी घी पिघल जाएगा तब हम इसमें गोले के कटे स्लाइसेस और बादाम डालकर भून लेंगे। गोले के स्लाइसेस और बादाम का पुलाव में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। इसे थोड़ा सा चलाकर भूनने के बाद हम कुकर में काजू डाल देंगे। इसके बाद हम इसे 30 सेकंड तक भून लेंगे। अब हम इसमें किशमिश, लौंग और इलायची डाल देंगे। हमने कुकर में किशमिश, लौंग और इलायची डाल दी है। अब हम इसे थोड़ा सा चलाकर भून लेंगे। लौंग और इलायची चटक रही है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। अब कुकर में भूनी गई थोड़ी सी मेवा को हम बाहर निकाल लेंगे। बाहर निकाली गई इस मेवा से हम mithe chawal की गार्निशिंग करेंगे। अब हम कुकर में पानी से निकाले हुए चावल डाल देंगे और गैस की फ्लेम को ऑन करके मीडियम कर देंगे। मीडियम फ्लेम पर हल्के हाथ से चलाते हुए हमें इन चावलों को एक मिनट तक भूनना है। फ्रेंड्स, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सही समय पर हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन प्रेस करें। अब हम कुकर में एक कटोरी पानी डाल देंगे और गैस की फ्लेम को फुल कर देंगे। इसके बाद हम इसे थोड़ा सा चला देंगे। जब चावल में उबाल आ जाएगा तब हम इसमें चीनी डाल देंगे और फूड कलर डाल देंगे।
इसे स्पैचुला से चलाकर मिला देंगे। हमने कुकर के मटेरियल को अच्छे से चलाकर मिला दिया है। अब हम कुकर पर लिड लगा देंगे। कुकर की लिड लगाने के बाद अब हम इसमें फुल फ्लेम पर दो विसल आने देंगे। देखिए कुकर में एक विसल आ चुकी है। अब हम एक विसल और आने देंगे। कुकर में दो विसल आ चुकी है। अब जब कुकर की गैस रिलीज़ हो जाए तब हम कुकर को खोलेंगे। कुकर खोलते ही आपको मिलेगा खिला खिला कलरफुल सुगंधित meetha chawal. देखिए फ्रेंड्स, देखने से ही पता लग रहा है कि हमारा meetha chawal कितना अच्छा बना है और इस mithe chawal की हमारे किचन में जो खुशबू उड़ रही है उसको शब्दों में बयान नहीं करा जा सकता है। अब हम इन mithe chawal को एक प्लेट में निकाल लेंगे। देखिए चावल कितने खिले खिले बने हैं, ये बिल्कुल आपस में चिपके नहीं हैं। mithe chawal हमेशा खिले खिले ही अच्छे लगते हैं। यदि चावल चिपक जाते हैं तो मज़ा नहीं आता है। अब हम चावलों की गार्निशिंग करेंगे। सबसे पहले हम चावलों पर एक साइड में वर्क लगाएंगे। देखिए हमने अपने mithe chawal पर एक साइड सिल्वर वर्क लगा दी है। अब हम इन चावलों की उस मेवे से गार्निशिंग करेंगे जिसे हमने शुरू में ही कुकर से निकाल लिया था। देखिए चांदी की वर्क और मेवों की गार्निशिंग करते ही हमारे mithe chawal शाही mithe chawal लगने लग गए हैं। मिनटों में बनने वाली साधारण सी रेसिपी कैसे स्पेशल रेसिपी बन चुकी है। तो फ्रेंड्स, आपकी पसंद पर हमारे बताए गए मेथड से पाँच मिनट में आप mithe chawal ज़रूर बनाएं और हमें कमेंट करके अवश्य बताएं ये आपको कैसे लगे। हमें आपके अमूल्य सुझाव और कमेंट्स का इंतज़ार रहता है। हमारी सदैव ये कोशिश रहती है कि कम से कम समय में हम आपको अच्छी से अच्छी रेसिपी बनाकर दिखाएं। फ्रेंड्स, यदि आपको हमारे mithe chawal की रेसिपी का ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारी अन्य स्वादिष्ट रेसिपीज़ के वीडियो के लिंक इस वीडियो के अंत में और आई बटन में डले हुए हैं। Thank you for watching.